हाय एवरीवन, यार कल से जो एग्ज़ाम का रिज़ल्ट आया ना, इसको देख के ना फिर अंदर से ऐसा फील हो रहा है कि इस बार फिर किसान का बेटा डॉक्टर नहीं बनेगा, फिर उस गरीब का बच्चा डॉक्टर नहीं बनेगा। क्यों? हमें पता है यार NTA जो है वो काफ़ी गलतियाँ करता है, हर बार गलतियाँ करता है और कभी नहीं सुनता, ये बात हम सब जानते हैं। और साथ में हमारे जो एजुकेशन सिस्टम है ना, इसमें लूप होल्स हैं, काफ़ी सारे लूप होल्स हैं, लेकिन इतने सारे मतलब जिनसे बच्चे जो 25 लाख बच्चे जो एग्ज़ाम दे रहे हैं उनका फ्यूचर डिसाइड होने वाला है, और सिर्फ इस एजुकेशन सिस्टम के लूप होल्स की वजह से इतने बच्चे, मतलब क्या गरीब जो मेहनत कर रहा है उसकी मेहनत की कोई कीमत नहीं है क्या? क्यों? तो यार कल से बहुत बुरा सा लग रहा है क्योंकि काफ़ी सारे बच्चों के सुबह से मैसेज आ रहे हैं, कल रात से मैसेज आ रहे हैं कि सर हमारा सिलेक्शन हो गया। काफ़ी बच्चे खुश हैं, लेकिन बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो पहले ये सोच के बैठे थे कि यार सात सौ, छः सौ पचास, छः सौ साठ नंबर पे हमारा सिलेक्शन होने वाला है, हम मेडिकल कॉलेज में जाने वाले हैं। वो कहीं उनके पेरेंट्स भी बहुत खुश थे, लेकिन अब वो डिप्रेशन में है। अब वो सोच रहे हैं कि यार हमारा सिलेक्शन तो छोड़ो, कट ऑफ भी पार नहीं हो रही। मतलब कुछ सवाल हैं जो NTA, लाइक ऑब्वियसली NTA ने तो इसको मजाक लिया हुआ है, लेकिन ये होना नहीं चाहिए ना। इतने साल बच्चों ने मेहनत करी, बिल्कुल रिगड़ के अपने आप को झोंक दिया। काफ़ी सारे बच्चे ऐसे थे यार, होते हैं सीरियसली ऐसे बच्चे कि यार जो बिल्कुल कुछ नहीं कर रहे हैं और कोई फेस्टिवल नहीं मना रहे, कोई संडे नहीं मना रहे, फिर भी लगे पड़े हैं अपनी उसको लेके। एक बात बताओ, जो बच्चा मतलब 650 या 660 या 670 नंबर लेके आ रहा है, क्या उसने मेहनत नहीं करी? करी है। तुम्हारे भी शायद 670 650 के आसपास मार्क्स आ रहे होंगे। तुमने मेहनत करी है ना, तुम एलिजिबल हो ना, तुम उस डॉक्टर की लाइन में खड़े हो सकते हो ना, फिर भी तुम्हें निकाला जा रहा है वहाँ से। तुम्हारी क्या गलती है इसमें? मतलब जो बच्चा 670 मार्क्स लेके आ रहा है वो एलिजिबल है, वो डिज़र्व करता है डॉक्टर बनना, लेकिन उसको उस लाइन में खड़ा ही नहीं किया जा रहा, उसे अपॉर्चुनिटी ही नहीं दी, दी जा रही है। क्यों? पेपर इतना ईजी कर दिया, कट ऑफ इतनी हाई कर दी, कट ऑफ हाई करने की वजह से सबको नहीं मिल रहा। अरे भाई कट ऑफ अगर हाई कर रहे हो तो फिर सीट्स बढ़ाओ ना, सीट क्यों नहीं बढ़ा रहे? ये कुछ सवाल है यार जो मुझे लगा कि यार मतलब फ्यूचर जो है इस टाइम पे एक जोक बन के रह गया है, है ना। आ, लेकिन इसको जोक हम नहीं बनने देंगे। तुम भी यार जहाँ पे तुम्हारे जितने भी सोशल मीडिया है, पूरे साल हम ही तुमसे बोलते हैं कि सोशल मीडिया पे मत जाओ, लेकिन इस टाइम पे इसी सोशल मीडिया को अपना हथियार बनाओ और जो भी तुम्हारा यूट्यूब, सोशल मीडिया में, ट्विटर हो गया, इंस्टा, इन सब पे पोस्ट करो जो भी तुम्हारे साथ गलत हो रहा है, ठीक है। इस टाइम पे ध्यान रखो यार, दो तीन सवाल, कुछ दो तीन नहीं काफ़ी सारे सवाल हैं कि पहली बात तो भाई पेपर अगर ईजी किया गया, ठीक है, पेपर इजी था नहीं था, लेकिन ये बात तो बहुत अजीब है ना कि एकदम से you know sixty eight बच्चे जो है उनका ए I R बना गया रातों रात। बच्चे तो एकदम से इंटेलिजेंट हो ही नहीं होंगे, है ना, कि आज तक कभी रिकॉर्ड में ऐसा हुआ नहीं, और इस बार जो है सेवेंटी सिक्सटी एट बच्चे, सेवेंटी बच्चे जो है वो ए I R one लेके आ गए। तो कोई ऐसा तो नहीं है कि यार सब बच्चों ने एकदम टॉप कर लिया रात भर पढ़ के, है ना, कोई चीज़ खा के, तो ऐसा तो नहीं हो सकता। तो अगर ऐसा हुआ है कि यार कट ऑफ जो है वो हाई गई है इस बार, तो उनका क्या, जो बच्चे 670 मार्क्स लेके आ रहे हैं, 700 मार्क्स लेके आ रहे हैं, इवन 720 वाला जो बच्चा लेके आया है उसको भी एम्स नहीं मिल रहा, पूरे में से पूरे मार्क्स के बाद भी नहीं मिल रहा। क्यों? Because AIIMS में सीट जो है वो 55 है, और क्या कहते हैं जो जनरल कैटेगरी में जो सीट्स हमारे पास हैं एम्स में वो कितनी है, 55 जो है सीट्स अवेलेबल हैं एम्स के अंदर जनरल कैटेगरी के अंदर। लेकिन बच्चे कितने टॉप कर गए 720 में, 720 68। तो बाकी बच्चे क्यों नहीं जाएंगे भाई एम्स में? साथ में आप देख पा रहे हो कि यार 650 पे जो है 30,000 रैंक आ रही है। मतलब एक टाइम पे 600 मार्क्स वाला बच्चा भी सिक्योर फील करता था कि यार मतलब ठीक है मुझे कुछ तो कॉलेज मिल जाएगा आसपास में, 620 630 वाला। अब 660 तो कट ऑफ में है, 670 वाला बाग जो बच्चा है वो रैंकिंग में आ जाता था, अब वो कट ऑफ भी पार नहीं हो पा रही इतनी तो, है ना। तो फिर उनमें उन बच्चों का क्या दोष है यार। इसके अलावा 600 में से आप देख पा रहे हैं कि कोई कॉलेज नहीं मिलेगा, 600 बच्चे आ रहे हैं। 600 बच्चे वाले ने कितनी मेहनत करी है ना पूरे साल, ये हम जानते हैं, हमने पढ़ाया है उनको, राइट। तो वो 600 बच्चे वाले को भी कोई कॉलेज ही नहीं मिल पा रहा, डजेंट मेक एनी सेंस, कोई सेंस नहीं बनता इस बात का, है ना। और दूसरा सवाल जो आता है यहाँ पे वो ये है कि यार 719 और 718 ये मार्क्स पॉसिबल कैसे हैं? खैर आपने अब तक देख लिया होगा कि यार ये वाले मार्क्स आए हैं, तो इसका जवाब क्या दिया NTA ने? जवाब दिया है कि बॉस हम तो मतलब क्या कहते हैं, आ, इन्होंने कहा, मैं आपको दिखा देता हूँ ये पूरा आर्टिकल भी, इसमें जब आप देखेंगे तो यहाँ पे ये कहते हैं कि भाई आ, कोई जजमेंट इन्होंने पास किया है, है ना, प्रीवियस पिछले साल कुछ देखकर कि भाई आ, जो ग्रेस मार्क्स दिए गए हैं, जिन बच्चों ने आ, पूरा टाइम नहीं मिल पाया था जिन बच्चों का, तो उनको ग्रेसिंग मार्क्स दे दिए हमने because उन्होंने केस किया था। तो दो बच्चों ने सिर्फ केस किया और बाकी रहे बच्चे उन सब के साथ क्या? तो मतलब एक तो किसी बच्चे ने कोई गलती कर दी एप्लीकेशन फॉर्म में, अगर उसने कोई अपना फ़ोटो नहीं लगाया, कोई सिग्नेचर गलत कर दिया, ये वो गलत कर दिया, तुम उसको एग्जाम से निकाल देते हो, एग्जाम में बैठने नहीं देते। और इस टाइम पे जब तुम्हारी इतनी सारी गलतियां लिस्ट सामने आ रही है, वो भी इस लेवल पे जब तुम नेशनल लेवल पे एग्जाम कंडक्ट करा रहे हो, 25,000 बच्चों का फ्यूचर आपके सामने है और तुम ऐसी गलतियां कर रहे हो, मतलब क्या? तो ये ग्रेस मार्क्स का कॉन्सेप्ट पिछले 2018 में ऐसा कुछ हुआ था तो इस बार भी हम ऐसा ही कर देंगे, ये कोई लॉजिक थोड़ी ना होता है। और जो मार्किंग का एरिया है, क्राइटेरिया है कि यार आप मार्क्स दोगे या ए I R one को प्रिडिक्ट करोगे या जो भी आप रैंकिंग लेके आने वाले हो उस रैंकिंग का क्या आपने सोल्यूशन निकाला कि कैसे हम रैंकिंग देने वाले हैं। ये देखो, application number in ascending order, कोई क्राइटेरिया है इस बात का, कोई सेंस बनता है इस बात का? हालांकि पहले भी हम जानते हैं कि यार ये जो रैंकिंग का क्राइटेरिया होता है वो अलग ही चलता है इनका, ठीक है, लेकिन ऐसा क्राइटेरिया कि यार एप्लीकेशन नंबर में जो आ रहा है छोटे से बड़ा उसको हम रैंकिंग देंगे। तो पहली बात तो यार ये वाले मार्क्स आ ही नहीं सकते, है ना। और जो मार्क्स आए हैं ये 719 और 718, ये जो ग्रेस मार्क्स जो ये बोल रहे हैं इनकी वजह से ये आ भी गए। तो यार एक बात बताओ, जो 720 वाला बच्चा है उसका ए I R one आ रहा है और जो 719 वाला बस एक मार्क्स कम वाला बच्चा जो है उसकी 78 रैंक आ रही है। फिर तो इस बच्चे के साथ भी जस्टिस नहीं हुआ।
तो ये रैंकिंग सिस्टम कैसा हो गया तुम्हारा, है ना। यहीं ख़त्म नहीं होती लिस्ट। इसके अलावा यार देखोगे आप तो इस लिस्ट में एक लिस्ट मैं आपको दिखाता हूँ जिसमें आपके सारे के सारे रैंकर्स की लिस्ट जो है NTA ने निकाली है और एक दिन बाद ही निकाल दी, वाओ, है ना। वैसे तो हम हर हर बार चीज़ों को लेट करते हैं, सिलेबस निकालने में इतना लेट करते हैं, है ना, लेकिन जब रिजल्ट की बात आई तो एक ही दिन में पूरा का पूरा रिजल्ट निकल गया इलेक्शन वाले दिन। I don't know क्या कॉन्सिडेंस है इसके साथ, लेकिन कुछ कह नहीं सकते, है ना। यहाँ पे देखो, अगर आप इस जगह पे देखोगे तो यहाँ पे नीचे आप आओगे तो सेवेंटी, है ना, सिक्सटी एट बच्चे ऐसे हैं, सिक्सटी फोर तक, तो सिक्सटी फाइव तक तो भाई ए I R one चल रहा है, है ना। और इस वाले सीक्वेंस को देखो सिक्सटी टू से लेके, ठीक है, सिक्सटी टू से लेके और कहाँ तक जाएगा ये नंबर, ये नीचे तक जा रहा है आपके सिक्सटी नाइन तक। मतलब ये सारे जो बच्चे हैं ना, इनका सीक्वेंस अगर आप इस एप्लीकेशन नंबर को देखोगे ना कितना सिमिलर है, सेम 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 चल रहा है। मतलब ये सारे ऐसा लग रहा है एक ही सेंटर में बैठे हैं या एक ही जगह के हैं। मतलब ये क्या कोइंसिडेंस है कि यार वो साथ ही एक ही हॉल में बैठे और उन सबके जो है टॉप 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 मार्क्स आ रहे हैं, मतलब आसपास वाले, है ना। तो इन that case अगर आप देखोगे तो यार इतने सारे बच्चों के A R one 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 सारे राजस्थान के हैं, इसके अलावा दिल्ली के हो गए ये, तो मतलब एक क्वेश्चन मार्क तो यहाँ पे पुट होता है यार, है ना। तो वेल, ये सवाल भी सामने आता है। और इतनी सारी ए I R one निकलना, इसका मतलब यार कितने बच्चों के साथ तो फिर एक तरीके से इनजस्टिस भी हुआ है। कितने बच्चे जो मेहनत कर रहे थे वो इस लाइन में लगने के लिए खड़े थे, उनके साथ कुछ हुआ ही नहीं, खड़े रह गए, फिर एक साल वेट करो। मतलब उस उन उन गरीब बच्चों की मेहनत कौन देखेगा फिर, अगर तुम नहीं देखोगे तो। जो बच्चा आगे जाकर डॉक्टर बनने वाला है, लोगों की जान बचाने वाला है, तुम उसकी जान के साथ खेल रहे हो। तो पहले एक ये बहुत बड़ा सवाल तो है, देखो, है ना, कि बाकी तुम आ, अभी थोड़ा सा अपने मन को शांत करो। काफ़ी सारे बच्चे ऐसे हैं जिनके मार्क्स की वजह से वो हिल गए हैं, है ना, तो कोई ना कोई सोल्यूशन ज़रूर निकलेगा। मैं भी इसके बाद मेल करूँगा, ठीक है, और ऑब्वियसली सब मिल के साथ में लड़ते हैं। हमारा हार्डवर्क यार कभी भी वेस्ट नहीं जाता, उसका पे आउट भगवान हमें ज़रूर देता है, ठीक है। तो तुम भी हौसला रखो, अभी इस टाइम पे थोड़ा सा मन को शांत रखो, कुछ ना कुछ वे आउट जो है इसका ज़रूर निकलेगा। बाकी जिन बच्चों के यार अच्छे मार्क्स आए हैं, ऑल the very best, है ना, बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन आप सबको। लेकिन यहाँ पे जो नंबर है ना, जिनके जो जो इस टाइम पे डिप्रेशन में जा चुके हैं, जो बहुत सारे बच्चे जो इस टाइम पे उदास हैं, सैड है, काफ़ी सारे मैसेज मेरे पास आए थे कि सर I am sad, मेरे इतने मार्क्स आ रहे हैं, बताओ मेरा सिलेक्शन, मुझे कॉलेज मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो ये नंबर बहुत ज़्यादा है, ये आंकड़ा बहुत ज़्यादा है, तो इसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। सो वेल, कुछ ना कुछ वे आउट ज़रूर निकालेंगे इस चीज़ का, है ना। तुम लोग भी हौसला रखो, पेरेंट्स भी इस टाइम पे काफ़ी परेशान है, I know. Well अभी कुछ खास कहने को है नहीं, बट let's wait कि यार NTA जो है इस बार एटलीस्ट जस्टिस करेगा बच्चों के साथ, इस उम्मीद में। बाकी हम भी कोशिश करते हैं, आप लोग भी लगे हो। ऑल the very best, मिलते हैं बहुत जल्दी।